Hello everyone and welcome to the whiteboard classes अब हम कुछ कोश्चन करेंगे profit and loss के उसका पहला कोश्चन है A man purchased 150 pence at the rate of 12 per pen He sold 50 pence at a gain of 10% The percentage gain at which he saves the remaining pen So as to gain 15% on the whole outlay is तो कोश्चन में given है कि एक आदमी है उसने 150 pen लिए उसमें 50 pen उसने 10% profit पर बेचे और बाकी के वो पूछ रहा है कि वो 100 जो pen है वो कितने percent पर बेचे कि उसे overall 150 पर 15% का profit हो अब इस कुश्चन को हम कई तरीके से कर सकते हैं मैं दो तरीके पताता हूँ आपको जो जल्दी करने के हैं वो ये एक तो पहला तरीका है कि उसने 50 pen को 10% profit पर बेचा अब वो बाकी के 100 pen को कितने profit पर बेचे या पर कितने loss पर बेचे कि उसे overall मतलब 150 pen पर 15% का profit हो तो जब हम इसे solve करेंगे तो हमारे पास x कितना आएगा x आएगा 17.5% एक तो हो गया ये तरीका और second method क्या है इस question को करने का allegation से भी कर सकते हैं allegation से कैसे कर सकते हैं अगर आपने मेरी और वीडियो देखे होंगी तो इसमें problem नहीं आएगी कि 50 pen उसने 10% profit पर बेचे और वो बाकी के 100 pen कितने profit पर बेचे कि उसे overall 15% का profit हो तो अगर हम यहां से allegation लगाएंगे तो क्या हैगा x minus 15 और जब हम इसे आगे से यहां पर solve करेंगे तो क्या होगा यहां से भी x किता हैगा 17.5% I hope clear हुआ होगा next question के विन है अब vendor purchases 40 dozen banana for rupees 250 एक vendor ने 40 dozen banana 40 dozen banana लिए इसका मतलब अगर हम इसे single banana में ले तो किता होगा 40 into 12 banana उसने लिए ठीक है कितने रुपे में 250 rupees में अब आगे क्या बोल रहा है कि 30 bananas were rotten इसमें से 30 banana बेकार थे मतलब यह किता हुआ 480 banana ठीक है और इसमें से 30 बेकार गए तो बचे कितने 450 banana बचे ठीक अब वो कहा रहा है कि 450 banana वो कितने रुपे के हिसाब से बेचे मतलब कितने रुपे dozen बेचे कि उसे 20% का overall profit हो 20% का profit हो cost price क्या थी यह थी अगर इस पर उसे 20% का profit चाहिए अगर इस पर उसे 20% का profit चाहिए तो कितने पर बेचनी पड़ेगी उसे 200 यह होगा है 100% इसका अगर हम 120% निकाले तो क्या होगा 5, 6, 50 इसका मतलब 300 रुपे चीक है इसका मतलब क्या है कि उसे 450 बनाना 300 रुपे में बेचने पड़ेंगे लेकिन अगर हमें per dozen का rate निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा इनको dozen के हिसाब से लिखना पड़ेगा अगर मैं 450 बनाना को dozen के हिसाब से लिखूं तो क्या लिखूंगा 450 divided by 12 इस बनाना को इतने बनाना को इतने dozen बनाना को वो कितने rate से बेचे कि वो 300 रुपे के total पढ़े इतने बनाना का वो किस rate से बेचे कि उसे total 300 रुपे का sale हो तो अगर हम यहां से solve करेंगे तो यह कितना आएगा यह जाएगा 4 times यह क्या 15, 0 times यह क्या 2 times यहां से x की value क्या आएगी 8 रुपीस इसका मतलब 8 रुपीस पर dozen के साब से वो अगर बेचेगा तो उसे 20% profit होगा even after उसके अगर 30 बनाना rotten है तो next question given है पवन कॉल अर्न 15% on an investment but loses 10% on another investment if the ratio of 2 investment is 3 to 5 then combined loss percentage is इस पवन ने 2 जगा investment करी किसमें कितने में 3 ratio यह उसके investment का ratio है एक पर उसे 15% का profit हुआ उसे क्या हुआ 15% का profit हुआ और दूसरे पर क्या हुआ उसे loss हुआ कितना minus 10% का तो overall उसे कितना loss या profit हुआ हमें यह निकालना है इस question को या तो हम allocation से कर सकते है या फिर और simple तरीके से भी कर सकते है किस तरीके से कर सकते है हमें question को easy करने के लिए अगर हम इसको यह values है इसको अगर हम 300 और इसको अगर हम 500 माले तो कज़ कोई problem तो नहीं है क्योंकि ratios में कर जाएंगे ठीक है इसको calculation easy करने के लिए हमने ये लिया है तो बाहन ले दे हैं कि starting में इसने 300 रुपे लगा है इसमें और इसने 500 रुपे लगा है इसमें ठीक है अब वो क्या कह रहा है उसे यहां से कितना profit हुआ है यहां से profit हुआ उसे 15% का तो अगर यहां से 15% का profit हुआ तो उसकी selling price हुई होगी कितनी हुई होगी 300 divided by 100 into 115 ओके तो इसको जब हम solve करेंगे तो क्या हैगा 345 similarly यहां से उसे क्या हुआ है यहां से 10% का loss हुआ है तो अगर यहां से 10% का loss हुआ है तो 500 है 100% ठीक है 10% का loss हुआ इसका मतलब 90 की value तो अगर यह 90 की value यह कितनी 450 आई तो अब यहां से देखिए उसमें 300 रुपे का investment करा था उसे मिले कितने 345 500 रुपे का investment करा था उसे मिले कितने 450 तो overall उसे profit या loss यहां पर कितना हुआ है अगर हम overall देखे तो cost price कितनी हुई overall 800 300 plus 500 800 हो गई ठीक है और अगर हम selling price देगे तो यहां से कितनी है यह plus यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 5 9 और 7 तो यहां से अगर हम loss देखे तो loss कितना है 800 minus 795 तो अगर हम loss percentage निकालना चाहें तो क्या निकालेंगे sorry cp minus sp divided by cp into 100 जब हम इसे solve करेंगे तो क्या आएगा यह नों का बीचने difference कितना है 5 divided by 800 into 100 तो हमार पास loss कितना है उसे 5 by 8% का उसे loss हुआ ठीक है एक तो यह तरीका हो गया अगर हम इसी question को allegation से करेंगे तो किस तरीकी से कर सकते हैं अगर इसे allegation से करेंगे तो कैसे करेंगे उसने क्या दिया था investment करेंगे 3 is to 5 3 पर उसे profit कितना हुआ उसे profit हुआ 15% का ठीक है अब 5 पर उसे loss कितना हुआ उसे loss हुआ 10% का तो overall उसे कितना हुआ यह हमें निकालना है तो अगर हम इसे solve करेंगे तो क्या आएगा 15 minus x और यहां से x plus 10 यह minus यह होगा तो अगर हम इसको ratio लेंगे तो कैसे होगा x plus 10 divided by 15 minus x is equals to 3 is to 5 तो हम इसको आगे solve करेंगे तो आएगा हमारे पस यह हैगा 5 x plus 50 is equals to 45 minus 3 x ठीक है यह होगा 8 x is equals to यह होगा 5 तो x is equals to minus 5 by 8 इसका मतलब loss हुआ उसे कितने का 5 by 8% का next question given है कि a merchant has 100 kg sugar part of which is sale at 8% profit and the rest at 18% profit he gains 14% profit on whole the quantity sold at 8% profit is so is questions को अगर हम करना चाहें तो किस तरीके से कर सकते हैं कि overall जो total था वो था 1000 kg sugar थी ठीक है उसने कि अगरा कि एक part को तो बेचा 8% profit पर और दूसरे को बेचा उसने 18% profit पर overall उसे कितना हुआ और overall उसे हुआ 14% का profit तो इसने पुछाए कि जो 8% पर इसने बेचा था उसकी quantity कितनी थी तो इस question को अगर हम allegation से करना चाहें तो किस तरीके से कर सकते हैं कि एक quantity है हमें नहीं मालूम उस पर उसने कितना profit दिया है 8% का profit है दूसरी quantity है वो भी हमें नहीं मालूम उस पर उसने कितना profit दिया है उसने 18% का profit दिया है ठीक है और overall उसे कितना profit हुआ है overall उसे profit हुआ है 14% का तो अगर हम यहां से allegation लगाएंगे तो यह एका 4% और यह कितना वा जग हैगा यह एका 6% अगर हम इंद नियुका ratio लेंगे तो क्या एका 2 इसनेग है टू किसको represent कर रहा है इसको 3 किसको represent कर रहा है 3 represent कर रहा है इसको ओके और दौनों की quantity मिलाकर कितनी थी 1000 kg जो भी total 1000 kg था कुछ पार्ट उसने यहां लगाया कुछ पार्ट उसने यहां लगाया तो दौनों का मिलाकर कितना है 1000 kg इसका मतलब क्या होगा ratio से अगर हम देखें तो कितना है 2 प्लस 3 5 ठीक है बट question में given कितना है 1000 kg हमें value किसकी निकाल ली है हमें value निकाल ली है उसकी जिस पर इसने 8% profit दिया इसका मतलब हमें value निकाल ली है इसकी इसको कौन represent कर रहा है 2 represent कर रहा है तो अगर हम 2 की value निकाले यहां से क्या हो जाएगी 1000 divided by 5 into 2 यह क्या है 200 इसका मतलब इसकी value किती थी 200 into 2 400 तो इसका मतलब ने 400 kg यहां पर लिया था अगर हम इसे एक और तरीके से कर रहा है तो कैसे कर सकते हैं हम मान सकते हैं कि 1000 kg यह उसको 1 मान लेते हैं 1000 kg को 1 मान लेते हैं और let us suppose कि एक पार्ट उसने x दिया तो दूसरा पार्ट कितना हो गया उसका 1 minus x 1000 kg को हमने 1 माना और उसमें से कुछ पार्ट x माना तो बागी का पचा हुआ पार्ट किता हुआ 1 minus x अब question क्या according क्या है कि x पार्ट को उसने 8% profit पर बेचा और जो second पार्ट था मतलब 1 minus x उसको उसने 18% profit पर बेचा और overall उसे कितना profit हुआ overall उसे profit हुआ 14% का इसका मतलब 1 पर उसे profit हुआ 14% का तो अगर हम इसे solve करेंगे तो क्या आएगा 8x plus 18 minus 18x is equal to 14 ओके ये value अगर देखेंगे तो minus 10x is equal to minus 4 ठीक है x की value क्या आई? x की value है 2 by 5 इसका मतलब 2 by 5% sorry इसका मतलब 2 by 5 part of 1 का इसने इसमें लगाया था 2 by 5 part of 1 का इसने इसमें लगाया था तो x की value होकर आई इतनी 1 की value कितनी है? 1 की value है 1000 kg 1 की value कितनी है? 1000 kg तो 2 by 5 की value कितनी होगी? 1000 divided by 1 into 2 by 5 ये कितना आए गया? same 400 इसकी value होगे next question given है a trader sales 2 bullocks for Rs. 8400 each ठीक है? और आगी given है कि neither losing and gaining in total if he sold one of the bullock at a gain of 20% the other is sold at a loss of let us suppose बाहते हैं ये CP1 है ये CP2 है ठीक है? ये पहले की है cost price ये दूसरी cost price है और ये SP1 है ये SP2 है कि दौनों को इसने 8400 पर बेचा इच पर दौनों को उसने 8400 पर बेचा इसका मतलब SP1 भी केया है उसकी 8400 अब उसने क्या बaría कि उससे ना तो gain हुआ है ना loss हुआ है इसका मतलब जो total cost price थी और जो total selling price है वो दोनों equal है तबी तो उसे ना कोई gain हुआ है ना कोई loss हुआ है तो अगर हम total selling price देखे तो कितनी है 00816 इसका मतलब दोनों की cost price भी इतनी होनी चीए तबी तो उसे neither gain nor loss होगा ठीक है इन दोनों की cost price की sum कितना होगा वो भी इतना होगा अब उसने क्या बोला है कि एक पर उसने 20% का profit किया एक पर उसने 20% का profit किया मतलब एक जो selling price है वो 120% है 120% एक है 8400 तो अगर हम 100% निकालना चाहे तो क्या value होएगी 8400 divided by 120 into 100 ये कित्योंगी 7000 ठीक है ये क्या value है 7000 इसका मतलब इसकी cost price क्या थी 7000 इसकी cost price थी 7000 तो दूसरे की cost price कित्ती हो जाएगी ये minus ये है है ना दूसरे की cost price क्या हो जाएगी 16800 माइनस 7000 तो ये कित्ना हो जाएगा 008 और 3 और 8 9 इसका मतलब इसकी cost price कित्नी है इतनी इसकी cost price कित्नी है 9800 अब उसने question में पूछा क्या है उसने पूछा है कि ये second वाला था उसने उसे कितने loss पर बेचा उसे उसने कितने percent loss पर बेचा तो देखिए second वाले की cost price है इतनी उसने उसे बेचा कितने पर इतने पर तो उसे loss कितना हुआ अगर हम loss percentage निकालें तो cp minus sp divided by cp into 100 cp है हमारा 9800 minus sp 8400 और cp 9800 into 100 जब हम इसको solve करेंगे तो हमारे पास value कितनी हैगी हमारे पास आएगी 14 2 by 7 percent